शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें धनुरासन पेट के बल लेट जाईए पेरों को घुटनों तक उपर की तरफ मोड़िये हाथों से अपनी एडियां पकड़िये श्वास अंदर लेते हुए अपने शरीर को जितना उपर उठा सकते हैं उठाईए वजन आपके पेट पर पढ़ना चाहिए इस थिती में जितनी देर संभव हो रुखे झाल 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 प्राणायां आखे बंद रख अपना दाहिना हाथ उपर उठाते हुए दाहिनी कोहिनी को बाय हाथ की हतेली पर रखें सास रोक कर दूसरे नाक को अंगूठे से बंद करें बाय नाक से श्वास छोड़ें दाहिनी हतेली की पहली उगली और अंगूठा साथ लाएं बाय तरफ की नाक को दाहिने हाथ की दूसरी और तीसरी उगली से बंद रख कर दूसरी तरफ के नाक से गहरी सास लें कर दो कर दो कर दो कर दो नाक नहीं कर दो पर कर दो कर दो बाएं नाक से श्वास ले अब दोनों नाक को बंद कर दे दाहिने नाक से गहरी और लंबी श्वास ले दोनों नाक बंद रख कर इस थिती में कुछ पल रुकें बाएं नाक खोलते हुए श्वास छोड़े प्रानायाम योग-क्रिया का एक महत्वपूपूद् पूर्ण हिस्सा है। ये आपके मन को शांत रखता है। गहरी श्वासों द्वारा आपके सिस्टम को साफ रखता है और आपके जीवन में स्फूर्ती लाता है। पदमासन में बढ़ जाएं और तेज सासें अंदर बाहर लें। स्फूर्ती लाता है। ये क्रिया दो मिन्टों तक करें। ताड़ासन आपकी पीट की मसल्स को मजबूत बनाता है। इसको करने से वजन कम करने में मदद मिलती है। इस क्रिया को पांच बार करें। तिर्यक्ताड़ासन ये आशन कमर्वसीने का भार कम करते हैं। आपकी पीट की मसल्स को मजबूत बनाता है। इस क्रिया को दस बार करें। पादहस्ताअसन ये रक्त प्रवाह बढ़ाता है। ये आशन वजन कम करने रिदय को स्वस्त रखने में लाबकारी है। इसके द्वारा दमे के रोगियों को राहत मिलती है। त्वचा की चमक बढ़ाने में ये उपयुक्त है। इस क्रिया को पाँच बार करें। भुजंग आशन आपकी पीट की मसल्स को मजबूत बनाता है। आपकी कान्धे भी मजबूत बन जाते। इस क्रिया को दस बार करें। सर्वांग आसन ये मस्थिश्क में रक्त प्रवाह बढ़ाता है एवं संपूर्ण शरीर को कांतिमय बनाये रखने में मदद मिलती है ये आसन स्मरन शक्ति को बढ़ाता है इससे चहरे का सौंदर्य बढ़ता है इस क्रिया को पांच बार करें धनुरासन ये आसन पेट को पतला करने एवं कब्ज दूर करने में उप्युक्त है इस आसन को करने से पीट तथप गर्दन का दर्द दूर करने में लाबकारी है इस क्रिया को चार बार करें प्राणायाम योग क्रिया का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है ये आपके मन को शांत रखता है गहरी श्वासों द्वारा आपके सिस्टम को साफ रखता है और आपके जीवन में स्फूर्ती लाता है इस क्रिया को पांच मिन्टों तक करें भस्त्रिका प्राणायाम ये आपके मन को शान्त रखता है, आपके सिस्टम को साफ रखता है, इस क्रिया को दो मिन्टों तक करें ताडासन, तिर्यक्ताडासन, पादहस्तासन, भुजंगासन, सर्वांगासन, धनुरासन, प्राणायाम, भस्त्रिका प्राणायाम झालासन, भस्त्रिका प्राणायाम प्ल्मुनरी सिस्टम अथवा सांस लेने की क्रिया के सही परिचालन के लिए ज़रूरी आहार बहुत महत पूर्ण है, सही पोशन ना मिलने के कारण फिपणों की क्रिया, श्वास की क्रिया तथा कारी करने की क्षमता शरीर की प्रतिरोधक शक्ती पर विप्रीत प्रभाव पड़ता है दमागरस्त व्यक्तियों याने एस्टमैटिक्स को रोग को बढ़ाने वाले खाद्य पदार्थों से दूर रहना चाहिए असंतुलित आहार से आप अस्वस्त होते हैं जिससे दमे की तकलीफ और बढ़ जाती है दमे के लिए सही आहार ऐसा होना चाहिए जिससे आपकी प्रतिरोधक शमता याने के इम्म्यूनिटी डिफेंस बढ़ें खान पान से जुड़ी जरूरी बातें हमेशा उचित वसंतुलित भोजन करें हरी पत्तेदार सबजियां तथा फलों का सेवन करें कुकिंग ओयल तथा आनिमल फूड्स निरधारित मात्रा में उप्योग करें तथा वनस्पती, घी, मक्खन का उप्योग उचित मात्रा में करें एकसेस वेट तथा आलस्च को दूर करने के लिए अधिक खाने की आदत से परहेज करें नमक का उप्योग उचित मात्रा में करें अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए एवं पेप अदार्थों का सेवन संतुलित करना चाहिए processed एवं ready to eat foods का उप्योग सोच समझ कर करना चाहिए शक्कर का संतुलित प्रयोग करना चाहिए भस्त्र का प्राणायाम तो जैसा कि अभी आपने देखा दमे की परिशानियों से बशने के लिए और चैन की सांस लेने के लिए बहुत जरूरी है अपनाना योग को हुआ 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 हुआ